तो दोस्तों आज के इस प्रैक्टिस सेट में हम बात करेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न जब कक्षा तीन चार पाँच एन सी ई आर टी के पाठ्य पुस्तक से लिया गया है, ठीक है, जो कि आपके सी टी टी हो चाहे एम पी टी टी हो, सभी में यह क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, ठीक है। तो इस टाइप से हम यहाँ पे क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है आपका, क्या कह रहा क्वेश्चन कि कौन सा समूह उड़ने वाले जानवरों का है। अब देखिए ऑप्शन चार दी हुई है आपके, केचुआ, सांप, छिपकली। तो केचुआ क्या उड़ता है? नहीं उड़ता, तो यह पहला ऑप्शन नहीं होगा। दूसरा देखिए मछली, कछुआ, मेढक, तो ये नहीं उड़ते हैं, ठीक है। तीसरे ऑप्शन देखें कोयल, कौवा, चिड़िया, तो बिल्कुल सही है, कोयल भी उड़ती है, कौ-, कौवा भी उड़ता है, चिड़िया भी उड़ती है। चौथा ऑप्शन गाय, कुत्ता, बिल्ली, तो ये नहीं उड़ते हैं, तो तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। इजली भी क्वेश्चन आते हैं। चलिए अब यहाँ पर दिया है आपका कि इनमें से क्या दिया है, मोटे तने, क्या दिया है, मोटे तने वाले पेड़ों का समूह है। ग्वार पठा, तुलसी, सफ़ेद मूसली, तो ये तो होगा नहीं। गुलाब, गुड़हल, कनेर, इसके मोटे तने होते नहीं हैं। पीपल, आम, बरगद, इनके मोटे तने होते हैं। और मोगरा, गेंदा, सदाबहार, ये छोटे छोटे पौधे हैं, ठीक है। तो आपका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही, ठीक है। चलिए अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका कि पेड़ पौधे से प्राप्त भोज्य पदार्थ का सही समूह कौन सा है। तो आपका देखिए पनीर, खोया, मावा, दही ये नहीं है। काली मिर्च, लौंग, इलायची ये बिल्कुल सही है। पेड़ पौधे से प्राप्त भोज्य पदार्थ का सही समूह आपका कौन है, भोज्य पदार्थ। काली मिर्च, लौंग, इलायची ये सभी आपका भोज्य पदार्थ है, ठीक है, जो कि पेड़ पौधे से प्राप्त होता है। फिर अगला है रोटी बनाने का सही तरीका क्या है। आटे को बर्तन में निकालना है, उसे गूंथना आटे के, फिर इसके बाद छोटे छोटे गोले बनाना यानी गोले को बेलना या सेंकना, उसे गूंथना, फिर आटे के छोटे छोटे गोले बनाना, ठीक है। फिर आपका छोटे छोटे गोले बनाने के बाद फिर उन्हें क्या करना, ठीक है। इस तो ये सारे क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं एग्जाम के जैसे, वेरी बहुत ही हेल्पफुल है, ठीक है। हाँ ये यहाँ पर है आपका ये क्वेश्चन था, रोटी बनाने का सही तरीका क्या है। तो आटे को बर्तन में निकालना है, फिर उसे गूंथना है, आटे के छोटे छोटे गोले बनाना है, फिर गोले को बेलना है और फिर इसके बाद उस गोले क्या है सेंकना है, ठीक है। तो ऐसा हम बना सकते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखेंगे।
अगला है आपका क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है? ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है? उल्लू। उल्लू एक ऐसा पक्षी है जो अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है। दोस्तों ये N C E R T class three, class four और क्लास फाइव की जो भी पाठ्य पुस्तक से लिया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट EVS के आपके क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से जानवरों का कौन सा समूह रेंग कर चलता है? देखिए एक दो क्वेश्चन जरूर पक्का इस टाइप का जरूर आता है। रेंग कर, अब देखिए कौवा कोयल तो ये उड़ने वाला हो गया, केंचुआ और सांप, ठीक है, ये भी आपका क्या है, सरकने वाला है। केंचुआ सांप रेंग कर चलता है, वही एक ही बात हो गई। भालू शेर, भालू रेंग कर, शेर दौड़ कर चलता है, ठीक है। मछली कछुआ ये पानी में भी रह सकते हैं, ठीक है। इनमें से जानवरों का कौन सा जो रेंग कर चलता है, तो केंचुआ और सांप आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। देखिए इसमें आप क्या है, बहुत से लोग बोलेंगे कि भालू और शेर हो जाएगा, ठीक है, तो भालू शेर नहीं है, इसमें जो सही होगा केंचुआ और सांप होगा, क्योंकि ये दौड़ते नहीं है, ठीक है, रेंग कर ही चलते हैं केंचुआ और सांप आपका, ठीक है। कितना भी दौड़ेंगे ज़्यादा स्पीड नहीं होती इनकी, लेकिन भालू और शेर ये, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गुलाब मेहंदी गुड़हल पौधे का उदाहरण है, झाड़ी का है कि बेल का है कि शाखा का है कि वृक्ष पेड़? तो यह वृक्ष और पेड़ का उदाहरण है। गुलाब और मेहंदी गुड़हल का देखेंगे झाड़ इसमें थोड़ा होता है ना, इसमें शाखाएं होती हैं ना बेल का है, ये वृक्ष और वृक्ष या पेड़ का है। चौथा ऑप्शन सही होगा। अगला है, किस समूह में पानी का उपयोग सबसे कम मात्रा में होगा? आपके किस समूह में पानी का उपयोग सबसे कम मात्रा में होता है? तो नहाने वहाँ वह वाहन धोने में इसमें तो बहुत ज़्यादा होता है, नहाने में काफ़ी पानी वेस्ट होता है, आटा गूँथने में, सब्जी बनाने में, बिल्कुल सही जवाब। आटा गूँथने में ज़्यादा से ज़्यादा कितना होगा? अगर आप तीन से एक परिवार में तीन से चार लोग रह रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक लीटर पानी लगेगा, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बोल दिया मैंने, वैसे आधा लीटर में हो जाना चाहिए, ठीक है। खेत सिंचाई में बहुत लगेगा, कपड़े धोने में बहुत लगता है, लेकिन आटा गूँथने, सब्जी यानी खाना बनाने में पानी का सबसे कम यहाँ पे यूज होता है, उपयोग होता है, ठीक है। तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला है आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि इन पेड़ों की पत्तियाँ आकार एवं रंग में लगभग एक समान दिखाई देती हैं। कौन सी पेड़ की पत्तियाँ, जैसे आम हो गया, बरगद, नींबू गुलाब, नीम पीपल, इमली बबूल। तो इमली बबूल के जो पत्तियाँ होती हैं आकार एवं रंग में लगभग एक समान होती हैं, आप ट्राई करके भी देख लीजिएगा, इमली और बबूल की, ठीक है। इनमें से एक होगा, फिर उसमें से छोटी छोटी पत्तियाँ होती हैं इमली और बबूल में, ठीक है। तो ये सेम है, तो इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। सी टेट में पूछा भी गया है क्वेश्चन, और एम पी टेट में शायद 2007 में आया था क्वेश्चन, 2009 में। हाँ, सिर के ऊपर कान होते हैं किसके भैया? सिर के ऊपर तो खरगोश एक ऐसा जीव है जिसमें सिर के ऊपर कान होते हैं, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नॉर्मल क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है।
खेजड़ी का पेड़ मुख्यतः रेगिस्तानी इलाके में पाए जाने वाले प्रमुख कारण है। इसे बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, इसे बहुत पानी की ज़रूरत नहीं होती है बड़ी बड़ी पत्तियाँ होने के कारण या कि ज़्यादा वर्षा होने के कारण। तो इसमें से कहे सही जवाब है आपका, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। खेजड़ी का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जो रेगिस्तानी इलाके में पाया जाता है, इसमें ज़्यादातर पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कम पानी में ये रहता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। मधुमक्खियों के मधुमक्खियों के छत्ते में अंडे देने का कार्य करती है। मधुमक्खी को जो छत्ते होते हैं उसमें अंडे देने का कार्य करती है। क्या, कौन सी? जो रानी मक्खी होती है वह अंडा देती है, सैनिक मक्खी जो होती है उनकी रक्षा करती है, ठीक है। नर मक्खी ज़्यादातर इसमें कुछ काम नहीं होता उसका, ठीक है। तो श्रमिक मक्खी जो होती है, तो श्रमिक मक्खी क्या होती है, यहाँ वहाँ से शहद लाती है, फूलों से जाके, हैं, फूलों से जाके शहद ला के अपना इकट्ठा करती है। फूलों का रस, वही एक ही बात है, जब फूलों का रस श्रमिक मक्खी लाती है, जैसे मैं आप इसमें चार पांच टाइप के बता देता हूँ। श्रमिक मक्खी जो होती है वह फूलों से रस लेकर आती है, यानी श्रम का कार्य करती है। सैनिक मक्खी को होती है वो छत्ते की, मधुमक्खी जो छत्ता होता है उसकी रखवाली करती है। और रानी मक्खी अंडा देती है, जितनी भी रानी मक्खी होंगी उसमें अंडा देंगी। और देख नर मक्खी क्या होगी, उसका कुछ काम नहीं होता ज़्यादा, ठीक है। तो मधुमक्खियाँ भी चार प्रकार की होती हैं, एक श्रमिक मक्खी होती है, सैनिक मक्खी, नर मक्खी और रानी मक्खी, ठीक है। तो अंडे देने का काम रानी मक्खी करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर निर्माण में बड़े स्तर पर प्रयुक्त होने वाली ईंट, सीमेंट सामग्री किन किन वाहनों से आती है? कार और बस से बिल्कुल नहीं आती, हवाई जहाज और पैराशूट से बिल्कुल नहीं आती। अगला ऑप्शन है ट्रक और रेहड़ी से, ये हद तक हो सकता है, लेकिन अब साइकिल मोटरसाइकिल दिया तो क्या इससे आती है? बिल्कुल नहीं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ट्रक और रेहड़ी से, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट देख लेंगे। यहाँ पर अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, नीचे देखिएगा, पक्षियों की संख्या में कमी होने का प्रमुख कारण है। पक्षियों के संरक्षण के कारण, शिकार करने एवं पेड़ पौधे की कटाई के कारण, पेड़ों की संख्या में वृद्धि के कारण, जानवरों की संख्या में वृद्धि के कारण। तो शिकार करने एवं पेड़ पौधे की कटाई के कारण क्या होता है, पक्षियों की संख्या कमी होती जा रही है, ठीक है। तो ये भी इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब अगला क्वेश्चन है आपका, ठीक है, पक्षियों का पहले की अपेक्षा कम दिखाई देने का प्रमुख कारण क्या है? जानवरों की संख्या में वृद्धि के कारण, शिकार करने का, शिकार करने पर कानून बनने के कारण, या पेड़ों की संख्या में वृद्धि के कारण, या शिकार करने वाले पेड़ पौधे की कटाई के कारण। तो शिकार करने एवं पेड़ पौधे की कटाई के कारण पक्षियों का पहले की अपेक्षा में कम दिखाई देने लगता है। तो इससे रिलेटेड आप तो थोड़ा बहुत अगर जानकारी है आपको तो इन इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की। छत्ता बनाना, शहद एकत्रित करने का कार्य किया जाता है।
शहद बनाना, शहद एकत्रित करने का कार्य किसका किया जाता है? नर मक्खी द्वारा, काम करने वाली मक्खियों द्वारा, रानी मक्खी द्वारा, सैनिक मक्खी द्वारा। तो मैंने पहले क्वेश्चन में बताया कि रानी मक्खी अंडे देती है, सैनिक मक्खी अपने छत्ते की रखवाली करती है और काम करने वाली जो मक्खियाँ होती हैं वो फूलों से रस जाकर क्या होता है, छत्ता बनाना या छत्ता बनाने का कार्य और शहद एकत्रित करती हैं। तो ये आपका क्या हो गया, काम करने वाली मक्खियाँ हो जाएंगी। ठीक है, तो मैंने बताया इस टाइप पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, चलो अब बात, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि चावल के घोल का इस्तेमाल किया जाता है। चावल के घोल का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है आपका? मधुबनी चित्रकला के लिए। मधुबनी चित्रकली चित्रकला के लिए चावल के घोल का इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आपको पक्का मकान बनवाया है, आपको पक्का मकान बनवाया है तो किन किन सामग्री का उपयोग करेंगे? तो ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ईंट, सीमेंट, रेत, लोहा लगेगी। ठीक है, भूसा नहीं लगता है, गोबर नहीं लगता है, घास फूस नहीं लगता है, ईंट, सीमेंट, रेत, लोहा लगेगा। ये सिंपल सा क्वेश्चन है। अगला है आपका, जिन जानवरों में कान बाहर से दिखाई देते हैं तथा उनके शरीर पर बाल होते हैं, ऐसे जानवर क्या होते हैं? बच्चे देते हैं, अंडे देते हैं, कुछ जानवर बच्चा देते हैं, कुछ अंडे हैं। तो मैं पहले आपको बता देना चाहता हूँ कि जिन जानवरों के कान बाहर से दिखाई देते हैं तो वो क्या होते हैं? बच्चे देते हैं। ठीक है, जिन जीवों के या पशु पक्षियों के कान अगर आपको दूर से दिखाई दें तो वो समझ लीजिए वो बच्चे देंगे। अगर जिनके कान नहीं दिखाई देते हैं, ठीक है, जैसे सांप का हो गया, कान दिखाई नहीं देता है, ठीक है, और कई पक्षियों को होता है जिसमें कान नहीं दिखाई देते हैं, वो अंडे देते हैं। लेकिन आपका ऐसा एक ए, पक्षी है चमगादड़। चमगादड़ आपका कौन आता है? चमगादड़ अन बच्चा देता है, क्योंकि चमगादड़ के कान दिखाई देते हैं। ठीक है, चमगादड़ ऐसा जीव है जो बच्चे देता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपके जिन जानवरों के कान बाहर होते हैं वो बच्चे देते हैं। ठीक है, और शरीर पे बाल होते हैं। एक और बात, जिनके कान बाहर हों और शरीर पर बाल हों वे बच्चे देते हैं। ठीक है, जिनके बाल और कान नहीं दिखाई देते हैं या बाल ना हो तो वो बच्चे नहीं देते, अंडे देते हैं। ठीक है, चलिए आप एग्जाम्पल के तौर पर ले सकते हैं। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से कौन सा फूल रात में खिलता है? गुड़हल का फूल हो गया, गेंदा का हो गया, गुलाब का हो गया, रात रानी। तो सभी लोग जानते हैं, मशहूर है, रात रानी नाम से ही प्रसिद्ध है। ठीक है, तो रात रानी आपका ये रात में फूल फूलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि मधुबनी चित्रकला के लिए उपयोग होता है चावल के घोल के रंग में। ठीक है, मैंने देखिए देख घुमाकर क्वेश्चन आ गया है। क्वेश्चन पहले भी था कि चावल के घोल में उपयोग किया जाता है मधुबनी चित्रकला में। अब ये क्वेश्चन बन गया आपका कि मधुबनी चित्रकला के लिए उपयोग होता है तो चावल के घोल के रंग में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, बाहर से कान दिखाई नहीं देते।
बाहर से जो कान किसके नहीं दिखाई देते, चार ऑप्शन दिए गए हैं, हाथी, घोड़ा, ठीक है, बाहर से कान किसके नहीं दिखाएंगे, यहाँ पे रीड करिए, ठीक है, रीड करके बताइए। हाथी, घोड़ा एवं शेर, इसके कान दिखाई देते हैं, बाहर से कान दिखाई नहीं देते, इनके तो दिखाई देते हैं। भालू, मगरमच्छ एवं छिपकली, एक छिपकली, मगरमच्छ, तो इसके शायद मगरमच्छ छिपकली के बाहर कान नहीं दिखाई देते, ठीक है। अब अगला देखेंगे, लेकिन भालू के दिखाई देते हैं शायद। छिपकली, पक्षी एवं घोड़े, इनके भी दिखाई देते हैं, ठीक है। पक्षी, मगरमच्छ एवं छिपकली, चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि पक्षियों के और मगरमच्छ एवं छिपकली के नहीं दिखाई देते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से आपका क्वेश्चन बनता है। अगला क्वेश्चन आपका है, खेजड़ी के पेड़ के लिए पानी की आवश्यकता नहीं होती, यह पेड़ पाया जाता है रेगिस्तान जगह में। जब ये समझ लीजिए क्वेश्चन ही बन रहा है आपका, खेजड़ी के पेड़ में ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती, यानी ऐसा जगह कहाँ पर है जहाँ पानी कम मात्रा में होता है, तो आपका रेगिस्तान ही आपके भारत देश में ऐसी जगह है जहाँ पानी की मात्रा बहुत कम है। तो खेजड़ी एक ऐसा पेड़ होता है जो ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती, यह पेड़ पाया जाता है रेगिस्तान के जगहों पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अगला है आपका क्वेश्चन है, कच्चे घरों में आंगन की लिपाई करने के लिए मिट्टी में गोबर मिलाया जाता है, क्यों? सभी लोग जानते हैं जितने भी ग्रामीण इलाके से हैं, आंगन में खुशबू आती है, आंगन सुंदर लगता है, आंगन की मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता। ये सही जवाब तीसरा ऑप्शन है, आंगन की मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता है, क्योंकि जो गाय का गोबर या गाय और भैंस का गोबर और या मूत्र होता है वह कीटनाशक का काम करता है, ठीक है, कीटों को मारने का काम करता है। अगर वो घर में लीप लेंगे, दीवारों में लीप लेंगे तो वहाँ कीड़े नहीं लगते हैं, ठीक है। और नीम की लकड़ी के जो भी आपके फर्नीचर होता है उसमें भी कीड़े बहुत कम लगते हैं, ठीक है। तो बीज में भी ज़्यादातर नीम का अगर आप पत्तियां रख देंगे बीज में तो उसमें क्या कीड़े नहीं लगते हैं, तो वो बीज आपका सुरक्षित रहता है बोने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, चित्रकला के लिए प्रसिद्ध मधुबनी जिला स्थित है। ये आपके मधुबनी जिला जो चित्रकला में प्रसिद्ध है वो बिहार में है, ठीक है, जहाँ पर आटे का ज़्यादा बताया ना मैंने, आटे का घोल जहाँ पे ज़्यादा उपयोग किया जाता है रंग में, ठीक है। तो चित्रकला के लिए प्रसिद्ध मधुबनी जिला यह कहाँ है? आपके बिहार राज्य में है, ठीक है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह वीडियो पाने के लिए अगर आप नए व्यूअर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन कर लें, ठीक है। धन्यवाद। इसी तरह प्रैक्टिस सेट मिलते रहेंगे आपको, ढेर सारे मिलेंगे। अभी ये इजीली क्वेश्चन है, धीरे धीरे हम टफ क्वेश्चन भी कराएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं।